This is question number 11 जो कि class 11th NCERT periodic table से लिया गया है। इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज़ क्या होती हैं और हमें जो स्पीशीज़ दी हुई है उनका आइसोइलेक्ट्रॉनिक हमें एक कोई स्पीशीज़ बताना है, जो भी स्पीशीज़ हमें क्वेश्चन में गिवन है। तो पहले हम आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज़ क्या कर लेते हैं। आइसो का मतलब क्या होता है, अगर हम यहाँ पे लिखें आइसो इलेक्ट्रॉनिक, तो आइसो का मतलब होता है सेम और इलेक्ट्रॉन का मतलब हो गया सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो isoelectronic means same number of electrons, ये होता है हमारा आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज़ का मतलब। तो अब क्या करना है, सपोज हम इसका एग्जांपल देख लेते हैं। सपोज हमने लिया एम जी टू प्लस और हमने लिया ए एल थ्री प्लस। तो अब क्या हुआ, अगर हमारे पास एम जी टू प्लस है और हमारे पास ए एल थ्री प्लस है, तो मैग्नीशियम का पता है हमें अटोमिक नंबर कितना होता है, मैग्नीशियम का अटोमिक नंबर होता है 12। अगर हम उससे दो इलेक्ट्रॉन्स निकाल देंगे तो उसके पास इलेक्ट्रॉन्स कितने बचे, 10। सिमिलरली एल्यूमिनियम का अटोमिक नंबर होता है 13, अगर उसमें से हम 3 इलेक्ट्रॉन्स निकाल देंगे तो हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स कितने बचे, 10। तो ये दोनों कैसी हो गई, ये दोनों हो गई आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज़। तो आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज़ में हमेशा क्या होते हैं, सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो अब हमें क्या करना है, हमें कुछ स्पीशीज़ मेंशन करनी है जिनका जो, जो भी स्पीशी है एफ माइनस, उसमें जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं हमें उसके सिमिलर स्पीशीज़ बतानी है। तो अगर हम एफ माइनस को देखें तो एफ माइनस में हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, एफ माइनस में एफ का अटोमिक नंबर होता है 9, एक इलेक्ट्रॉन गेन करने के बाद, अ, इसके इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए 10। तो हम एफ माइनस के साथ में क्या स्पीशीज़ लिख सकते हैं, हम यहाँ पे लिख लेते हैं एफ माइनस का जो आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशी हो जाएगा वो हो जाएगा एन ए प्लस, क्योंकि एन ए प्लस में देखें तो एन ए का अटोमिक नंबर होता है 11, एक इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद इसका क्या बन जाएगा, 10 इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे। फिर हमें कौन सा अगला स्पीशीज़ दिया हुआ है, अगला हमें स्पीशीज़ दिया है आर्गन। तो आर्गन में हमें पता है कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, आर्गन में हमारे पास 18 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं आर्गन में 18 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो अगर हम सी एल माइनस लिख दें तो सी एल माइनस में 17 इलेक्ट्रॉन्स, एक और इलेक्ट्रॉन गेन करने के बाद इसमें कितने हो जाएंगे, 18 इलेक्ट्रॉन्स। तो इसका जो आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशी हो जाएगा वो हो जाएगा सी एल माइनस। अब हम देखते हैं M G two plus, M G two plus में मैग्नीशियम का अटोमिक नंबर होता है 12, दो इलेक्ट्रॉन्स लूज करने के बाद इसके पास कितने आ जाएंगे, इसके पास हो जाएंगे 10 इलेक्ट्रॉन्स। ये हो गया हमारा सी एल माइनस। तो हम यहाँ पे एन ए प्लस फिर से लिख सकते हैं क्योंकि एन ए प्लस के पास भी कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, 10 इलेक्ट्रॉन्स हैं। नेक्स्ट हमें पूछा गया है आर बी प्लस। अब आर बी प्लस के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, 36 इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो अब हम क्या करें कि हम ले लेते हैं यहाँ पे बी आर माइनस. तो बी आर का अटोमिक नंबर होता है 35, अगर बी आर ने एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया तो बी आर के पास भी कितने इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे, 36। तो आर बी का जो आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशी होगा आर बी प्लस का वो हो जाएगा बी आर माइनस, और यहाँ पे एम जी टू प्लस का जो आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशी हो जाएगा वो हो जाएगा एन ए प्लस। तो इसको हम देख लेते हैं, आर बी प्लस का हो गया बी आर माइनस आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज़ का मतलब ये होता है जिसके पास सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो। तो आर बी प्लस के लिए हम लिख लेते हैं बी आर माइनस और इसके एम जी टू प्लस के लिए हमारे पास हो गया एन ए प्लस।